नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज मैं फिर से एक शॉर्ट मोरल स्टोरी लेके आई हूँ, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टोरी का टाइटल जानते हैं। तो स्टोरी का टाइटल है सेव द सीड्स. सेव मतलब होता है बचाना, सुरक्षित करना। द सीड्स, सीड्स मतलब होता है बीज, जो किसी किसी पौधे का बीज या मीन्स किसी फल का बीज, मीन्स किसी पौधे या फल का बीज। तो सेव द सीड्स मीन्स बीज बचाओ। चलिए पूरी स्टोरी को जानते हैं। In a little house, in में अ एक लिटिल छोटे से हाउस, छोटे से घर में, by the lake, by the lake मतलब झील के पास, लेक मीन झील, एक छोटे से घर में झील के पास, एन ओल्ड कपल एक बूढ़ा कपल, कपल मीन जोड़ा, लिव्ड रहते थे, विथ साथ में, देयर अपने डॉग कुत्ते एंड कैट अपने कुत्ते और बिल्ली के साथ रहते थे। एक एक बूढ़ा कपल, एक बूढ़ा जोड़ा ले झील के पास एक छोटे से घर में अपने बिल्ली और कुत्ते के साथ रहते थे। दे हैड अ गार्डन, उनके पास, दे मीन्स वे लोगों के पास, मतलब जो ओल्ड कपल थे उनके पास, हैड पास अ गार्डन एक बगीचा था, फील्ड, फील्ड मतलब भरा हुआ था, विथ साथ में सनफ्लावर प्लांट्स, सनफ्लावर, सनफ्लावर मतलब होता है सूर्यमुखी, सूर्यमुखी के पौधे से वो गार्डन भरा हुआ था। दे हैड अ गार्डन, उनके पास एक गार्डन था और वो गार्डन सूर्यमुखी के पौधों से भरा हुआ था। वेन जब द सीज़न अराइव्ड, सीज़न मतलब होता है मौसम, अराइव्ड आता था, द सनफ्लावर्स ब्लूम्ड, और जो सनफ्लावर था सूर्यमुखी था, ब्लूम्ड खिल जाता था, ब्लूम्ड मतलब खिल जाना। द ओल्ड कपल्स जो बूढ़े जोड़े थे, जो ओल्ड बूढ़ा कपल था, विद देयर पेट्स अपने पेट के साथ, पेट्स मतलब होता है पालतू, जो जानवर पाले जाते हैं, जिनकी निगरानी की जाती है, देखभाल की जाती है, उसे पेट पेट्स कहा जाता है। तो जो ओल्ड कपल के, ओल्ड कपल अपने पेट्स के साथ, अपने पालतू जानवरों के साथ गार्डेड, गार्डेड मतलब होता है निगरानी करना, सुरक्षा करना, ईच फ्लावर, ईच फ्लावर मतलब हर फूल की निगरानी करते थे, क्योंकि उन्होंने उन उन्होंने सूर्यमुखी की फूल की खेती की थी। तो जब मौसम आता था सूर्यमुखी के सीज़न का समय आता था तो सूर्यमुखी खिल जाता था। तो ओल्ड कपल जो थे अपने पेट्स के साथ, अपने पालतू जानवरों के साथ उन फ्लावर्स के, उन फूलों की निगरानी करते थे, देखभाल करते थे। The parrots love to eat the sunflower seeds. The parrots यहाँ पे एस लगा मीन्स ढेर सारे तोते, लव्ड, लव्ड मतलब पसंद करते थे, टू ईट खाना, द सनफ्लावर्स सूर्यमुखी के सीड्स, सूर्यमुखी के जो बीज था उसको खाना तोते पसंद करते थे। But they could not eat, वे नहीं खा सकते थे, नहीं खा पा रहे थे, एनी बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज ऑफ, बिकॉज ऑफ मतलब कारण से, बिकॉज ऑफ मतलब कारण से, द स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट मतलब होता है सख्त, मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होना, सख्त होना। ओल्ड कपल, ओल्ड कपल जो बूढ़े, जो बूढ़ा जोड़ा था उनके सख्त रवैये के कारण मीन्स बहुत वे लोग बहुत स्ट्रिक्ट थे, इस वजह से जो तोते थे वो सनफ्लावर सीड्स नहीं खा पा रहे थे, क्योंकि वे हमेशा अपने पालतू जानवरों के साथ निगरानी करते रहते थे कि उनके, उनका सूर्यमुखी का जो पौधा है उसको बिल्कुल भी क्षति न पहुँचे। इस वजह से तोते सूर्यमुखी के बीज को वो नहीं खा पा रहे थे। देयर पेट्स, उनके पालतू जानवर, देयर पेट्स मतलब पालतू जानवर, उनके पालतू जानवर ऑल्सो भी स्केयर्ड, स्केयर मतलब डरना, डराना, द बर्ड्स पंछियों को अवे, अवे मतलब भगा देना, दूर कर देना। तो जो उनके पालतू जानवर भी पंछियों को डराकर भगा देते थे। जो ओल्ड कपल तो थे ही और उनके, लेकिन उनके साथ साथ उनके जो पेट्स थे वो भी बहुत ही स्ट्रिक्ट थे। द पैरट्स केप्ट वंडरिंग, जो तोते थे, केप्ट, केप्ट मतलब रखना, वंडरिंग मीन्स सोचते रहते थे, ध्यान लगाते थे, मीन्स सोचते थे, what could be done means क्या किया जा सकता है, व्हाट कुड बी डन मतलब क्या किया जा सकता है, बट लेकिन could not find any, could not find a solution, पर परंतु लेकिन उन्हें कोई भी हल नहीं सूझ रहा था, मीन्स उन्हें, उन्हें कोई भी सॉल्यूशन सुझाव नहीं मिल रहा था। और वे लोग अपना पेट भरने के लिए सनफ्लावर के बीज कैसे खाएं, इस चीज़ों के बारे में सोचते थे, पर कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। A lorikeet once came to meet them. A lorikeet, lorikeet भी एक तरह से पैरट की तरह ही होता है, मीन्स पैरट का ही एक ए, पैरट के जैसा ही होता है। तो अ लॉरीकीट ये भी एक बर्ड है। तो अ लॉरीकीट वंस एक बार केम आया टू मीट देम उन पैरट से, तोतों से मिलने लॉरीकेट्स आया। आफ्टर हियरिंग, आफ्टर बाद में, हियरिंग सुनने के बाद, देयर ट्रबल्स उनकी समस्या, उनकी समस्या सुनने के बाद, after hearing their trouble, trouble मतलब समस्या, ही हैज्ड, हैज्ड मतलब होता है रचना करना, बनाना, अ क्विक प्लान एक क्विक मतलब तुरंत एक योजना बनाई। और जब उनकी समस्या सुना तो उसने तुरंत एक योजना बनाई। द पैरट्स जो तोते थे, सून जल्द ही पुट इट टू एक्शन और तुरंत ही इसे कार्रवाई में लगा दिया। मीन्स एक्शन मतलब इस जो योजना पे काम करने लगे। पुट इट टू एक्शन मतलब कार्रवाई में लग गए, मीन्स इस काम में, इस योजना को आगे बढ़ाने में लग गए। वन ऑफ द पैरट्स उन तोतों में से एक, एक तोते ने बिफ्रेंडेड, बिफ्रेंडेड मतलब होता है दोस्ती, द पेट्स पालतू जानवरों से, इन द फैमिली उनमें से मतलब जो तोते थे उनमें से एक तोते ने उस फैमिली के पालतू, पालतू जानवरों से दोस्ती कर ली। बिफ्रेंड मतलब होता है दोस्ती। ड्यूरिंग द डे, ड्यूरिंग मतलब होता है अवधि, दौरान, द डे दिन के दौरान, it would sit with them जो तोता था, जो ढेर सारे तोते थे उनमें से एक तोता उन सिट मतलब बैठता था, विद देम उन पे, उनके पेट्स के साथ, पालतू जानवरों के साथ बैठता था, एंड शाउट और चिल्लाता था, save the seeds, save the seeds मतलब बीज बचाओ। एट नाइट रात में, इट वुड स्टील वह चुरा लेता था, स्टील मतलब चुरा लेता था, अ फ्यू कुछ, सीड्स कुछ बीजों को, फॉर लिए, इट्स फैमिली अपने परिवार के लिए। जो तोता था उन्हों उसने घर के पालतू जानवरों से दोस्ती कर ली थी और फिर वो उनके साथ दिन के समय, दिन के, दिन के समय वो उनके साथ निगरानी करता था, सनफ्लावर की बीजों की निगरानी करता था और कह, और वे, वे उनके साथ मिलकर चिल्लाता था सेव द सीड्स, और रात में कुछ बीज अपने फैमिली के लिए वो चुरा लेता था। दिस कंटिन्यूड, दिस मतलब यह जो काम था कि उनके साथ निगरानी करता था और रात में कुछ बीजें चुरा लेता था, तो यह काम कंटिन्यूड जारी रखा, में चलता रहा, डे आफ्टर डे प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन, मतलब हर दिन वो वही काम करता, उनके साथ दिन में बैठता और रात में वो, वो कुछ बीजें अपनी फैमिली के लिए चुरा लेता। द पैरट्स जो तोते थे, नाउ अब, हैड इनफ, इनफ मतलब पर्याप्त था, टू ईट खाने के लिए। अब मतलब उन्होंने बहुत सा बीज इकट्ठा कर लिया था जो उन्हें खाने के लिए काफ़ी था। द ओल्ड कपल जो बूढ़ा कपल्स था, थॉट सोच रहा था, दैट की the parrots were helping them, जो तोते हैं वे उनकी सहायता कर रहे हैं। हेल्पिंग देम, देम यहाँ जो बूढ़ा कपल है उनके लिए आया है। कर, वो वे लोग सोच रहे थे कि जो पैरट्स हैं उनकी सहायता कर रहे हैं, मीन्स उनके साथ मिलकर उनके खेतों की सुरक्षा करते हैं, सनफ्लावर को बचाते हैं। एंड और सेड नथिंग, सेड मतलब सेड मतलब कहना, नथिंग कुछ नहीं, वे उनकी सहायता करते हैं और वे कुछ नहीं कहते हैं। मीन्स खाने जो सीड्स उन्हें चाहिए रहते हैं वो नहीं मांगते हैं। इन रियलिटी, इन में रियलिटी वास्तव में, हकीकत में, सच्चाई में, दे वेयर स्टीलिंग वे चुरा रहे थे। दे वे वेयर थे, स्टीलिंग चुरा रहे थे, द फूड वो भोजन चुरा रहे थे। क्वाइटली, क्वाइटली मतलब होता है शांति से, चुपचाप से वे वे अपना भोजन चुरा लेते थे। मीन्स किसी को पता नहीं चलता था और वे शांति से ही भोजन को भी चुरा लेते थे। इस तरह से उन्होंने मतलब बुद्धिमानी दिखाई, चालाकी दिखाई कि किसी के नज़रों में सच्चे भी रहें और उनका वो पेट और उनका पेट भी भरता रहा। इस तरह से तोते जो क्या थे, जो ओल्ड कपल के नज़रों में वे सच्चे भी बने रहे और वे अपना पेट भी भरने लगे। सो आज की स्टोरी समाप्त होती है। स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड सपोर्ट करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.